Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ अपना HSG Test का एक्सपीरियंस क्या था, कैसे था और वाकई में क्या pain hota hai या नहीं होता है, क्योंकि मुझे लगा कि ये आप सभी के साथ भी शेयर करना चाहिए, क्योंकि जब मैं ये टेस्ट कराने जा रही थी तो मैंने भी यूट्यूब पे ढेरों सारी हज़ारों वीडियोस देखी थी, जिसे देख के मैं कुछ कंफ्यूज भी हो गई थी कि मुझे ये टेस्ट कराना भी चाहिए या नहीं कराना चाहिए। तो मैं वही आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ अपना एक्सपीरियंस कि कैसे हुआ, क्या हुआ, कितना pain हुआ, हुआ कि नहीं हुआ और उसके बाद क्या परेशानी आई। तो ये सभी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी, ताकि अगर आपके साथ भी सिचुएशन आ चुकी है, आपको भी ये किसी मजबूरीवश ये टेस्ट कराना पड़ रहा है, तो आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिले मेरी इस वीडियो से। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे और आपको पसंद आए तो लाइक करिएगा और दूसरों के साथ भी शेयर करिएगा जिन्हें हो सकता है ऐसी वीडियोस की ज़रूरत हो। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करती हूँ HSG Test. ये टेस्ट क्यों किया जाता है, किस लिए किया जाता है, इसका क्या पर्पज़ है करने का, तो इन सब पे आपको यूट्यूब पे बहुत ढेर सारी भर भर की वीडियोस मिल जाएंगी। वो भी कोई जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर होती हैं उनसे उनकी भी वीडियोस मिल जाएगी। तो मैं ये नहीं बता रही हूँ कि ये टेस्ट क्यों किया जाता है और कैसे किया जाता है, तो यहाँ पे मैं ये नहीं शेयर कर रही हूँ, मैं सिर्फ यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। वैसे शॉर्ट में अगर कह दूँ तो आपकी जानकारी के लिए ये टेस्ट ट्यूब ब्लॉकेज के लिए किया जाता है कि कहीं आपकी ट्यूब तो ब्लॉक नहीं है या फिर एक खुली है एक बंद है, क्या मतलब पता करने के लिए किया जाता है, उसकी सिचुएशन, ट्यूब की सिचुएशन देखने के लिए। बाकी और डिटेल्स की वीडियो आप किसी डॉक्टर, कोई बहुत ऐसे यूट्यूब पे डॉक्टर्स हैं जो शेयर करती हैं, आप उनकी वीडियोस जाके देख लीजिएगा कि ये टेस्ट क्यों और कैसे किया जाता है। मैं यहाँ पे शेयर कर रही हूँ अपना एक्सपीरियंस और अभी ये टेस्ट मैंने हाल ही फिलहाल में दो से तीन मही-, दो महीना पहले ही कराया हुआ है, तो इसलिए मैं अपना लेटेस्ट एक्सपीरियंस शेयर करने जा रही हूँ, क्योंकि मैंने नोटिस किया कि जब मैं भी यूट्यूब पे ऐसी वीडियो सर्च कर रही थी तो उसमें काफ़ी पुरानी पुरानी वीडियोस थी जिनका एक्सपीरियंस देख के मुझे ये टेस्ट कराने में काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा था। मतलब मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी, बहुत ज़्यादा घबरा रही थी कि मुझे ये टेस्ट कराना चाहिए, नहीं कराना चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं मैं टेस्ट करा के कुछ गलती करने जा रही हूँ। ऐसी बहुत सारी दिमाग के, और आप बिलीव नहीं मानेंगे, ऐसे ही वीडियोस देख के मैंने लगभग इस टेस्ट को वन ईयर के लिए टालती गई, टालती गई, मतलब नहीं कराना है, नहीं कराना है। जब भी कराने की बारी आती थी तो मैं ऐसे ही यूट्यूब पे तमाम वीडियोस देख लेती थी और फिर मैं अंदर से डर जाती थी, घबरा जाती थी और फिर मैं नहीं कराती थी। लेकिन जब फाइनली हुआ कि नहीं अब तो कराना ही कराना है, फिर चाहे जो भी हो जैसा हो, लेकिन कराना है। जब मैंने ये सोच लिया कि नहीं अब कराना, तो जब मैंने ये डिसाइड कर लिया कि नहीं अब मुझे ये टेस्ट कराना ही है, फिर चाहे जितना भी pain हो, जो भी प्रॉब्लम आए, मुझे तो अब कराना ही है, मुझे इस इससे छुट्टी चाहिए कि हाँ जब भी कहीं जाओ, कुछ भी दिखाने जाओ तो फिर लास्ट में यही टेस्ट लिख के आ जाता था, HSG Test.
तो फिर मैंने डिसाइड किया कि अब मुझे कराना है और फिर फाइनली कराने के एक हफ्ते पहले से मैंने यूट्यूब पे फिर से वीडियोस देखना स्टार्ट कर दिया। तमाम लोगों की वीडियोस देखी, बहुत ऐसे लोगों थे जिन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया था, मैंने उनकी वीडियोस देखी। बहुत ऐसी डॉक्टर्स, फीमेल डॉक्टर्स हैं जिन्होंने अपना वीडियो शेयर किया था और उन्होंने खुद बताया था कि इस टेस्ट में pain hota hai. जी हाँ, उन्होंने खुद शेयर किया है, डॉक्टर्स ने शेयर किया है कि इस टेस्ट में बहुत pain hota hai. और जो उनके नीचे मैं कमेंट्स पढ़ती थी तो उसमें भी ऐसे ऐसे कमेंट्स रहते थे कि देख के फिर मैं एक बार डर गई कि मतलब मैं करा पाऊँगी कि नहीं करा पाऊँगी। मेरे अंदर ये डाउट चल ही रहा था। एक हफ्ते तक मेरी नींद गायब हो गई थी कि मुझे कराना है नहीं कराना है। मतलब बहुत सारे सबके कमेंट्स पढ़ के मैं डर जाती थी। डॉक्टर्स जो उनकी वीडियोस रहती थी उनको भी मैं देखती थी तो वो भी कहते थे कि बहुत पेनफुल टेस्ट है, ऐसे है वैसे है, तो काफ़ी कुछ उसमें रहता था। लेकिन मैं आपसे कहूँगी कि प्लीज़ अगर आपकी डॉक्टर्स ने भी ये लिखा है, देखिए पहले तो ये टेस्ट अपने मन से जाके बिल्कुल भी नहीं कराना है बिना किसी डॉक्टर के लिखे हुए। जी हाँ, आपकी जो भी गायनी है, जो भी गायनकोलॉजिस्ट डॉक्टर आपको देख रही हैं, जब तक वो आपको ये टेस्ट ना लिखें आप प्लीज़ ये टेस्ट ना कराइएगा, अपनी मर्जी से बिल्कुल मत कराइएगा। तो मैं कहूँगी कि अगर वो लिख देती हैं कि हाँ आप, आपको HSG Test कराना है, तो मैं कह रही हूँ प्लीज़ आप करा लीजिएगा। मेरी वाली बेवकूफ़ी, मेरी वाली गलती प्लीज़ आप में से बहुत ऐसी औरतें होंगी जो ये वीडियोस देख रही होंगी, मेरी वाली गलती आप लोग मत करिएगा कि अपना वन ईयर टाइम सिर्फ इसी में वेस्ट कर दें इस टेस्ट के चक्कर में कि नहीं कराना है, नहीं कराना है, फिर तमाम दवाइयाँ ऐसे आलतू फालतू दवाइयाँ खाते रहो और अंत में जो मेन प्रॉब्लम है वो हमें पता ही ना चले। तो ये गलती आप ना करिएगा। इसलिए मैं कह रही हूँ कि अगर आपके डॉक्टर ने लिख दिया है कि ये टेस्ट कराना है तो बेझिझक बे-, बिना डरे आप ये टेस्ट कराने जाएं। और मैं कहूँगी कि आप ऐसे भी मत चले जाइए बिना कुछ यूट्यूब पे वीडियोस दे। आजकल तो यूट्यूब इतना बड़ा मतलब कि सर्च वो है कि आप कुछ भी डालिए सब कुछ आपको इस पे आराम से मिल जाएगा। तो मैं कहूँगी कि आप बिना देखे बिना सुने ये टेस्ट क्या है, कैसे है, क्यों किया जाता है, बिना इसकी जानकारी लिए भी ऐसे मत चले जाइए हॉस्पिटल कराने। क्योंकि फर्स्ट टाइम मैं ग-, बिना देखे बिना सुने बिना कोई जानकारी लिए कि HSG Test होता क्या है, मैं भी चली गई थी। जब डॉक्टर ने उन, उनका जो हॉस्पिटल था उन्हीं के मतलब हॉस्पिटल में ही पैथोलॉजी वो टेस्ट का था, तो उन्होंने सिर्फ लिख दिया HSG Test और मैं सीधे ही रूम में चली गई टेस्ट कराने के लिए। लेकिन जब मैं अंदर गई वहाँ पे तमाम वो मशीनें देखा और मतलब सारे जब प्रोसेस शुरू हुए तो मैं इतना ज़्यादा डर गई कि मैं बिस्तर पे लेट के मुझे इंजेक्शन लग चुके थे, तब भी मैं वहाँ से उठ के चली आई कि नहीं मुझे ये टेस्ट नहीं कराना है, क्योंकि मुझे कुछ पता ही नहीं था कि इस टेस्ट में होता क्या है, क्या किया जाएगा। मतलब मैं, मैं मेंटली डिस्टर्ब हो गई थी कि नहीं मुझे ये टेस्ट कराना ही नहीं है। वो सब मशीनें बड़ी-बड़ी देख के मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी। तो मैं वहाँ से उठ के चली आई और फिर एक साल तक मैंने ये टेस्ट के बारे में सोचा नहीं और अगर कोई डॉक्टर लिख देती थी तो मैं नहीं कराई कि नहीं मुझे कराना ही नहीं है। फिर धीरे-धीरे मैंने यूट्यूब पे वीडियोस देखना शुरू किए कि हाँ ये टेस्ट क्या है, क्यों है और क्यों किया जाता है, क्या इसमें वाकई में pain hota hai या नहीं होता है। तो फिर मैं ये तमाम वीडियोस देखना शुरू की और फिर मैंने धीरे-धीरे अपने माइंड को प्रिपेयर किया कि नहीं ठीक है, अब कराना है तो कराना है, इसमें क्या है, आखिर जिस चीज़ के लिए करा रहे हैं वो बच्चा पैदा करने में भी तो पता नहीं कितना दर्द होता है, कितना दर्द होता है, शायद उसको कोई अपने मुंह से एक्सप्लेन ही नहीं कर सकता, लेकिन वो हम कराने के लिए तो, वो पैदा करने के लिए तो हम परेशान हैं। अगर हम वो दर्द झेल सकते हैं तो फिर ये तो छोटे-मोटे टेस्ट हैं, इनका दर्द कितना ही होगा। ये सोच के मैंने अपने आप को तैयार किया कि नहीं ठीक है, अब कराना है, अब भले कितना ही दर्द हो जाए, अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बहुत बहुत लोगों ने तो ऐसे भी कमेंट्स लिखे हुए थे, मतलब जो मैं वीडियोस देखती थी उसके नीचे, कि ये आधा लेबर पेन होता है। जी हाँ, वाकई में बहुत, और हुआ होगा नो डाउट, हो सकता है उनको उतना पेन हुआ होगा। सबकी बॉडी अलग होती है, सबकी शरीर अलग होती है, सबके शरीर में चोट का असर भी अलग-अलग होता है, और हर लेडीज़ जो बेबी को बर्थ देती है उनका पेन भी अलग-अलग होता है। आप कतई ये आइडिया नहीं लगा सकते हैं कि बेबी बर्थ जो पेन होता है वो सेम सारी लेडीज़ों में सेम होता है, बिल्कुल नहीं, सब में अलग-अलग होता है। तो हर टेस्ट का भी पेन अलग-अलग ही होता है, हर दवाइयाँ बॉडी पे अलग-अलग रिएक्ट करती हैं। तो बहुत लोगों ने ऐसा लिखा था कि आधा लेबर पेन दर्द होता है, मैं तो वहाँ चिल्लाने लगी थी, ये कर, मतलब ये सब देख के मैं इतना ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई थी कि मैं सोच, मतलब जिस दिन अगले दिन मेरी अपॉइंटमेंट थी कि नहीं ये टेस्ट कराने जाना है, मैं उस रात सोई नहीं, दिमाग में यही चल रहा था कैसे करना है, क्या करना है, कर पाऊँगी कि नहीं कर पाऊँगी, ऐसा तो नहीं कि फिर से उठ के चली आऊँगी, चिल्लाने तो नहीं लगूंगी, मतलब तमाम चीज़ें दिमाग में चल रही थी मेरी। लेकिन थैंकफुल गॉड कि मेरे साथ इतना बुरा एक्सपीरियंस नहीं रहा इस टेस्ट का। और मैं आपको सीरियसली बताऊं कि तो अब मुझे दोबारा भी एक अभी कराना है ये टेस्ट, लेकिन मैं प्रिपेयर हूँ कि नहीं ठीक है मैं करा लूँगी, इतना भी कोई बड़ा इशू नहीं है ये टेस्ट कराने में। तो मैं सारी लेडीज़ों से कहना चाहूँगी कि प्लीज़ आप आराम से जाइए, अपने आप को रिलैक्स करके जाइए। आप जितना ज़्यादा घबराती हैं ना, आपकी बॉडी अंदर से उतनी ज़्यादा मतलब कंपन करती है, तो फिर आपकी बॉडी वो अलग ही रिएक्ट करती है। अगर दर्द नहीं भी हो रहा है, पेन नहीं भी हो रहा है ना, तो आपको ये महसूस होने लगता है कि नहीं मुझे बहुत पेन हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है, मैं नहीं करा पाऊँगी। वो आप ऑलरेडी उस सिचुएशन में चली जाती हैं, भले ही उस टेस्ट से उतना पेन नहीं होने वाला है, लेकिन आप उतना सोच लेती हैं कि आपकी बॉडी ऑलरेडी पेन में हो जाए। सॉरी अगर आपको मेरी वीडियो ज़्यादा लंबी लग रही है, तो मैं सिर्फ आप लोग को प्रिपेयर करना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप मत डरिएगा। चलिए लास्ट में अपना एक्सपीरियंस ही शेयर कर देती हूँ। तो जो मेरा दिन था, जिस दिन मुझे अपना ये टेस्ट कराना था, मैंने जो क्लिनिक थी वहाँ पे मैं ऑलरेडी बात कर चुकी थी। तो मैं आप लोगों से भी कहूँगी अगर आप कहीं पे टेस्ट कराने जा रहे हैं तो वहाँ पे पहले से ही सब कुछ पता कर लीजिए कि टेस्ट कैसे होगा, किस तरह, मतलब कि कौन डॉक्टर कौन करेंगी, फीमेल करेंगी या मेल करेंगी। देखिए अगर ये टेस्ट एक कोई मेल डॉक्टर करते हैं ना, तो आप पहले ही बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील हो जाती हैं, तो आप वो टेस्ट मत कराइएगा, क्योंकि मुझे ऐसा फील होता है कि आप पहले इतनी अनकंफर्टेबल हो जाएंगी तो फिर क्या टेस्ट कराएंगी। तो ये जानकारी पहले ही ले लीजिए कि कौन करेगा। एंड दूसरी जानकारी ये कि खाना खा के आना है टेस्ट कराने, या फिर खाने में कितना गैप होना चाहिए, मतलब खाली पेट आना है, कैसे आना है, ये जानकारी आप ले लीजिए, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड थर्ड जो मेन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप उनसे पहले ही पूछ लीजिए कि क्या ये टेस्ट करने से पहले आप कोई इंजेक्शन देंगे या फिर कोई मेडिसिन देंगे खाने के लिए, और टेस्ट होने के बाद भी क्या आप कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेंगे।
ये सारी डिटेल्स आप पहले से ले लीजिए, क्योंकि मैं भी जहाँ कराने गई थी मैंने ये सारी डिटेल्स उनसे पहले ही ले ली थी। तो मैं जहाँ पे ये टेस्ट कराने गई थी तो वहाँ पे उन्होंने कहा था कि आपको 15 से 20 मिनट पहले इंजेक्शन दिया जाएगा। तो मैं वहाँ पे उस हिसाब से उतने पहले मैं क्लिनिक पे पहुँची थी टेस्ट कराने से पहले। तो वहाँ पे 3-4 लोग थे, तो सबको इंजेक्शन बारी-बारी से दे दिया गया था और जिसका पहले लगा था उसका टेस्ट पहले हुआ था वहाँ पे। तो मैं बताऊँ तो फिर जब मेरा नंबर आया, जाहिर सी बात है डर तो था ही, इतने वीडियोस देखे थे, सब कुछ देखे थे, थोड़ा सा पता भी था कि टेस्ट कैसे होना है, तो ये तो पता था। ऐसा नहीं था कि वो जाके जो हमें बता रही हैं कि आप ऐसे करिए वैसे करिए तो हम पहले ही डर जा रहे हैं अरे ये क्या कह रही हैं वो क्या कह रही हैं। तो इतना तो आइडिया था ही कि हाँ कैसे होगा क्या होगा। बाकी अंदर से अपने आप को तो मजबूत किया ही था कि अब चाहे जो हो कराना तो है ही, भले ही यहीं जान चली जाए जो भी हो। तो गई अंदर, बाकी जो प्रोसेस हुआ, इंजेक्शन मुझे 15 से 20 मिनट पहले लग चुका था, मतलब 15 से 20 मिनट पहले क्या कहूँ तो 10 मिनट तो कंफर्म उसके पहले इंजेक्शन लग चुका था। तो वो उसको जो असर करना था इंजेक्शन को वो कर चुका था आराम से। गई, मेरी बारी आई। मैं आपसे अप, बता रही हूँ अपना, जो मुझे नहीं पता दूसरों के साथ क्या होता है, कैसे होता है और कितना टाइम लगता है, मुझे नहीं पता। मैं अपना बताऊँ तो सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट में मैं वो टेस्ट करा के बाहर चली आई थी। मैं सीरियसली कर रही हूँ, और सिर्फ मैं ही नहीं, वहाँ पे उस क्लिनिक पे कम से कम 3 से 4 लोग ऐसे थे जो वो टेस्ट कराने आए हुए थे और सबके सब 5 मिनट से, मतलब 5 मिनट पे सबके सब बाहर आ गए थे टेस्ट करा के। तो मैं पहले नहीं गई थी, मेरे मेरे से पहले 1-2 लोग और थी, तो मैं उन लोग को देखना चाह रही थी कि ये लोग कितनी देर में बाहर आते हैं। तो मैं देखी एक पहली जो है वो भी 5 मिनट में बाहर आ गई। तो मैंने उससे पूछा कि मतलब हो गया, तो बोलती है कि हाँ हो गया। तो मुझे थोड़ा रिलैक्स हुआ कि चलो सिर्फ 5 मिनट की बात है, क्या ही हो जाएगा 5 मिनट में। तो थोड़ा सा मुझे और हिम्मत आई। प्लस जब वो जो रूम था ना जहाँ पे मतलब ये टेस्ट हो रहा था, मैं उस रूम के बाहर जाके एकदम खड़ी हुई थी कि अगर इतना दर्द होगा तो किसी ना किसी के मुंह से कोई ना कोई आवाज़ तो आएगी ही आएगी। तो मैं वहाँ खड़ी थी, एक निकली कोई आवाज़ नहीं आई, दूसरी गई <laughs> वो भी आई, कोई आवाज़ नहीं आई। तो मुझे लगा कि यार अगर कुछ मतलब अगर दर्द इतना असहनीय है तो कुछ तो आवाज़ आएगी, किसी की चिल मान लीजिए चिल्लाने की नहीं तो कराहने की कुछ तो आवाज़ आएगी, लेकिन नहीं आई। तो मुझे थोड़ा सा रिलैक्स महसूस हुआ कि नहीं ठीक है हो जाएगा, अगर ये लोग करा सकती हैं तो मैं क्यों नहीं। ये सोच के मैं भी गई और मैं सीरियसली कह रही हूँ कि मैं भी 5 मिनट में बाहर चली आई। हाँ पेन हुआ, पेन हुआ, लेकिन वो पेन क्या था मैं आपको बताऊँ तो मात्र 2 मिनट का, मैं कहूँगी कि 2 मिनट का वो पेन था, लेकिन हम 2 मिनट तो सही सकते हैं। वो भी 2 मिनट का कैसा पेन था मैं आपको क्या बताऊँ। जब हमारी डेट आती डेट आती है उस समय जो हमें एक हल्का सा पेट में या पेट में जो दर्द होता है, जो ऐंठन पेट में महसूस होती है, वही दर्द मुझे तो वही हुआ। मुझे नहीं पता कि दूसरों के साथ कैसे दर्द होता है, कैसे आधा लेबर पेन दर्द होता है, मुझे नहीं पता। एंड थैंकफुल गॉड कि मुझे अभी नेक्स्ट फिर कराना है तो ऐसे ही मेरा ईजिली हो जाए।
तो मुझे सिर्फ इतना ही हुआ। हाँ, वो दो मिनट थोड़ा सा लगा कि शरीर में कुछ कुछ तो हुआ, मतलब कि वो दो मिनट थोड़ा सा माइंड, थोड़ा सा मेरी सांसें मतलब बढ़ गई थी जब वो जो उसमें डाई डाली जाती है आपके अंदर, जब वो गई तो पता चला कि हाँ कुछ तो हुआ है, मतलब थोड़ा वो दो मिनट था। मैं इतना कहूँगी कि वो दो मिनट का पेन था। अगर आप उसे उतना सह लेती हैं तो प्लीज़ ये टेस्ट करा लीजिए। आप भी बेवकूफ़ी मत करिए कि नहीं दवाई पे दवाई खाई जा रही है और अंत में प्रॉब्लम क्या निकलती है, फिर आपको लगेगा कि हाय मैंने ये पहले क्यों नहीं कराया। तो मेरा एक्सपीरियंस यही था कि कुछ भी नहीं हुआ, इंजेक्शन लगा दस मिनट पहले और फिर मैं आराम से गई और पाँच मिनट में मैं पूरा बाहर चली आई थी। हाँ, ये टेस्ट होने के बाद थोड़ी आपको स्पॉटिंग होती है, ब्लीडिंग होती है, लेकिन मेरे साथ भी यही था कि सिर्फ आधा घंटा थोड़ा बहुत हुआ बस, उसके बाद नेक्स्ट डे या फिर कुछ भी मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। हाँ, उन्होंने जो मेडिसिन प्रेस्क्राइब की थी उसका मैं कह सकती हूँ कि उसको खाने के बाद दो तीन, क्योंकि तीन दिन की उन्होंने दवाई लिखी थी और उस तीन दिन मुझे ऐसा लग रहा था कि मतलब सर थोड़ा सा घूम रहा है, नींद बहुत ज़्यादा आ रही है, ये मुझे महसूस हुआ था। लेकिन हाँ, कोई पेन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था मेरे साथ। तो मैं प्लीज़ आप लोगों से कहूँगी कि इतना डरिए मत। और मेरा जो टेस्ट हुआ था वो डिस्पोज़ल किट द्वारा हुआ था। देखिए, मुझे लगता है जिन्हें बहुत पेन होता है उन्हें कुछ पुरानी जो मशीनें होती हैं उसके द्वारा वो टेस्ट किया जाता है, हो सकता है वो बहुत पेनफुल हो। एंड थैंक गॉड कि वो मेरा नहीं था, मेरा जो था वो डिस्पोजल किट और बहुत ही पतली सी वो थी। डिस्पोजल किट ऐसा होता है कि शायद उसे सिर्फ एक बार किया जाता है फिर उसे फेंक दिया जाता है, तो उसी से हुआ था और उससे उतना पेन नहीं होता है। ये मैंने वीडियोज़ में देखा था पहले से ही और सीरियसली मुझे उतना नहीं हुआ। तो मैं आपको कहूँगी प्लीज़ बिना डरे और बिना हज़ारों वीडियोस देखे बिना आप जाइए, आराम से जाइए करा के। मैं कह रही हूँ कि आप सिर्फ पाँच मिनट में चले आएंगे करा के, आपको उतना ज़्यादा महसूस नहीं होगा। हाँ, एक चीज़ और शेयर करना चाहूँगी, ये टेस्ट जो है वो बेहोशी में भी होता है। बहुत से ऐसे क्लिनिक है जो बेहोशी में भी करते हैं एनेस्थीसिया दे के, लेकिन मैं कहूँगी कि जो काम आपका पाँच मिनट में हो जाएगा, पाँच मिनट में आप करा के अपने घर आराम से आके आराम कर सकती हैं। क्यों एनेस्थीसिया लेके आधा घंटा वहाँ बेहोश होना, फिर एनेस्थीसिया का जब असर कम होता है तो फिर उसमें बताते हैं कि थोड़ा सा अजीब बिहेवियर हो जाता है लोगों का जिनको लगता है, तो फिर वो सब क्यों फेस करना। मेरा भी एक बार दिमाग में यही आया कि मैं एनेस्थीसिया लेके करा लेती हूँ, छोड़ो जाने दो, ये सब कौन सा आएगा। फिर मेरे दिमाग में यही आया कि यार उसमें आधा घंटा समय लग जाएगा, और मैंने यहाँ पे जहाँ मैंने कराया था उनसे मैंने पूछा था कि कितना टाइम लगेगा, तो उन्होंने कहा था कि पाँच दस मिनट में आप आराम से घर जा सकती हैं। तो मुझे लगा यार मैं दस मिनट में जहाँ घर आ सकती हूँ वहाँ मैं आधे घंटे वहाँ हॉस्पिटल में क्लिनिक में रह के क्या करूँगी। और मैंने वीडियोज़ देखे थे कि जब उसमें होश में आते हैं तो अजीब अजीब चीज़ें बोलते हैं, करते हैं, शरीर इधर उधर होती है। तो मुझे लगा कि मुझे वो सब नहीं सहना भैया, जो पाँच दस मिनट का दर्द होगा वो मैं सह लूँगी। तो मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ एनेस्थीसिया और के चक्कर में मत पड़िए, आराम से जाइए, करा के आइए। जब उतना दर्द ही नहीं होगा तो आप आराम से पाँच मिनट में करा के चले आएंगे। ओके, सॉरी वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई होगी, लेकिन मुझे आपको सब कुछ डिटेल से एक्सप्लेन करना था और मुझे आपको समझाना था कि प्लीज़ आप ये टेस्ट करा लीजिए, मेरी तरफ बेवकूफ़ी ना करिए कि नहीं डर के मारे हम बैठे हुए हैं, हम टेस्ट ही नहीं करा रहे, सिर्फ आलतू फालतू की दवाइयाँ खाते जा रहे हैं।
तो इसलिए मैं कहूँगी कि प्लीज़ आराम से बेझिझक जाइए, करा लीजिए। और अगर आपको ये जानना है कि मैंने ये टेस्ट कहाँ पे किस क्लिनिक से कराया है, तो कभी अगर आप जानना चाहेंगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो इस पर ज़रूर शेयर करूँगी। वैसे मैं इतना बता देती हूँ कि ये टेस्ट मैंने लखनऊ में कराया था, बाकी किस क्लिनिक पे कहाँ कराया था और कितना पेमेंट हुआ था ये सब मैं आपको डिटेल्स में बाद में बता दूँगी। अगर आप चाहेंगे तो कमेंट कर दीजिएगा। फिर मिलूँगी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.